हेलो बच्चों, मैं डॉक्टर Shikha Dixit, प्रवक्ता अर्थशास्त्र। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अपनी थर्ड यूनिट उत्पादन तथा लागत का दूसरा भाग उत्पत्ति के नियम के अंतर्गत उत्पत्ति ह्रास नियम। आज के हमारे प्रमुख अध्ययन बिंदु हैं उत्पत्ति ह्रास नियम अथवा परिवर्तनशील अनुपात के नियम, परिवर्तनशील अनुपात के नियम की विभिन्न अवस्थाएँ, परिवर्तनशील अनुपात के नियम की मान्यताएँ एवं परिवर्तनशील अनुपात के नियम का महत्व। बच्चों, हमने अपने पिछले टॉपिक में उत्पादन फलन पढ़ा था, जिसमें हमने उत्पादन फलन के प्रकार समझे थे, अल्पकालीन उत्पादन फलन और दीर्घकालीन उत्पादन फलन। अल्पकालीन उत्पादन फलन के अंतर्गत उत्पत्ति के तीन नियम आते हैं, उत्पत्ति ह्रास नियम, उत्पत्ति वृद्धि नियम एवं उत्पत्ति समता नियम। इसके अंतर्गत आज हम लोग इसका सबसे पहला नियम पढ़ेंगे, उत्पत्ति ह्रास नियम, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है। उत्पत्ति ह्रास नियम अथवा परिवर्तनशील अनुपात का नियम। सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि उत्पत्ति ह्रास नियम या परिवर्तनशील अनुपात का नियम, ये दोनों एक ही नियम है। उत्पत्ति ह्रास नियम यह नाम प्राचीन अर्थशास्त्रियों द्वारा दिया गया था और परिवर्तनशील अनुपात का नियम यह नाम आधुनिक अर्थशास्त्रियों द्वारा दिया गया है। उत्पत्ति ह्रास नियम हमें क्या बताता है? उत्पत्ति ह्रास नियम हमें बताता है कि जब हम उत्पत्ति के कुछ साधनों को स्थिर रखकर एक या एक से अधिक साधनों को परिवर्तित करते हैं तो उसका उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। जब हम ऐसा करते हैं, क्योंकि हम अल्पकालीन अध्ययन कर रहे हैं, तो अल्पकाल में उत्पादक उत्पादन में वृद्धि के लिए कुछ साधनों को स्थिर रखता है और कुछ साधनों को बढ़ाता है, जिससे वह उत्पादन में वृद्धि कर पाए। तो इस अवस्था में जब वह परिवर्तनशील साधनों की मात्रा में वृद्धि करके उत्पादन बढ़ाता है, तो जो हमें उत्पादन प्राप्त होता है वह एक सीमा के बाद गिरना प्रारंभ हो जाता है। बच्चों, इसके साथ हम एक महत्वपूर्ण बिंदु और समझ लेते हैं, उत्पत्ति ह्रास नियम और परिवर्तनशील अनुपात के नियम के बारे में। प्राचीन अर्थशास्त्री, जिनमें से प्रमुख नाम है Adam Smith, Malthus, professor Ricardo, इन लोगों ने जो नियम दिया था उसे उत्पत्ति ह्रास नियम कहा। इन अर्थशास्त्रियों का कहना था कि उत्पत्ति ह्रास नियम कृषि में लागू होता है। कृषि में जब हम उत्पादन को बढ़ाते हैं, इसके लिए जब हम परिवर्तनशील इकाइयों में वृद्धि करते हैं, क्योंकि भूमि तो हमारी स्थिर रहती है, तो परिवर्तनशील इकाई जैसे कि श्रम हो गई, श्रम में वृद्धि करते हैं तो एक समय बाद भूमि से प्राप्त होने वाला उत्पादन गिरने लगता है। तो प्राचीन अर्थशास्त्रियों ने उत्पत्ति ह्रास नियम दिया और उन्होंने कहा कि यह नियम कृषि में लागू होता है। परंतु आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने कहा कि उत्पत्ति ह्रास नियम सिर्फ कृषि में लागू नहीं होता, बल्कि यह प्रत्येक उत्पादन में लागू होता है, चाहे उद्योग हो, चाहे मत्स्य पालन हो, चाहे खनन हो या कृषि हो। उत्पत्ति ह्रास नियम प्रत्येक उत्पादन में लागू होता है और आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने इसे उत्पत्ति ह्रास नियम न कहकर परिवर्तनशील अनुपात का नियम कहा। तो बच्चों, अब आपको समझ में आ गया होगा कि उत्पत्ति ह्रास नियम और परिवर्तनशील अनुपात का नियम एक ही नियम है। उत्पत्ति ह्रास नियम की आधुनिक व्याख्या को हम परिवर्तनशील अनुपात का नियम कहते हैं और हमें ये नियम बताते हैं कि अल्पकाल में जब उत्पत्ति के कुछ साधनों को स्थिर रखकर कुछ साधनों में हम परिवर्तन करते हैं तो उत्पादन एक समय बाद गिरने लगता है, उत्पादन में ह्रास होना प्रारंभ हो जाता है। परिवर्तनशील अनुपात का नियम अथवा उत्पत्ति ह्रास का नियम समझने के लिए हम, हमें एक तालिका की आवश्यकता होगी। इस तालिका में हम लोग देख रहे हैं कि हमने कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन की अवधारणाओं का प्रयोग किया हुआ है। कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन की अवधारणाएँ हम अपने पिछले टॉपिक में समझ चुके हैं। एक बार संक्षेप में पुनः उनका हम रिवीजन कर लेते हैं। कुल उत्पादन क्या है? परिवर्तनशील साधन की समस्त इकाइयों द्वारा उत्पादित उत्पादन कुल उत्पादन कहलाता है। सीमांत उत्पादन क्या है? परिवर्तनशील साधन की प्रत्येक अगली इकाई द्वारा उत्पादित उत्पादन सीमांत उत्पादन कहलाता है। औसत उत्पादन परिवर्तनशील साधन की प्रति इकाई द्वारा उत्पादित उत्पादन औसत उत्पादन कहलाता है। तो हमने बच्चों कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन समझ लिया। अब इन तीनों के माध्यम से हम देखेंगे कि उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम कैसे लागू होता है। प्रारंभिक अवस्था में उत्पादन बढ़ता है और उसके बाद उत्पादन गिरने लगता है। यह हम इस तालिका के माध्यम से समझेंगे। बच्चों, इस तालिका में हमने सबसे पहले स्थिर साधन लिया है, इसके बाद परिवर्ती साधन लिया है, फिर कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन लिया है।
स्थिर साधन स्थिर साधन के अंतर्गत हम भूमि ले लेते हैं। भूमि हमारा स्थिर साधन है तो हम यहाँ पर भूमि लेते हैं। परिवर्तनशील साधन में हम श्रम ले लेते हैं। तो हमारा जो स्थिर साधन है भूमि, वह पूरे उत्पादन के दौरान स्थिर रहेगा। भूमि के हमने एक टुकड़े का प्रयोग किया है, वह प्रत्येक बार एक ही रहेगा, इसमें कोई भी वृद्धि नहीं होगी। बच्चों, इस तालिका में सर्वप्रथम हम सीमांत उत्पादन देखेंगे। सीमांत उत्पादन की प्रवृत्ति कैसे होती है? प्रारंभ में बढ़ने की, फिर गिरने की। सीमांत उत्पादन के लिए मैंने यहाँ पर कुछ संख्याएँ ली हुई हैं, चालीस, पचास, चालीस, तीस, बीस, शून्य और बीस। बच्चों, आपको संख्या लेते समय सीमांत उत्पादन प्रवृत्ति का ध्यान रखना पड़ेगा। प्रारंभ में सीमांत उत्पादन में वृद्धि होगी, फिर गिरावट होगी, फिर शून्य हो जाएगी, उसके बाद सीमांत उत्पादन हमारा ऋणात्मक हो जाता है। मान लीजिए आपने सत्तर ली है तो सत्तर के बाद आपका सीमांत उत्पादन बढ़ेगा अस्सी, इसके बाद आप सीमांत उत्पादन को गिराना प्रारंभ कर देंगे, आपका सीमांत उत्पादन साठ हो जाएगा, पचास हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, फिर ऋणात्मक बीस हो जाएगा। तो इस तरह से आप कोई भी संख्या ले सकते हैं, बस आप सीमांत उत्पादन की प्रवृत्ति को ध्यान में रखेंगे। तो अब हम अपनी तालिका में देखते हैं, जब एक परिवर्तनशील साधन श्रम द्वारा उत्पादन किया गया तो 40 इकाइयों का सीमांत उत्पादन हुआ। जब दूसरे साधन द्वारा उत्पादन किया गया तो 50 इकाइयों का सीमांत उत्पादन हुआ, अर्थात यहाँ पर सीमांत उत्पादन में वृद्धि हुई। तीसरी इकाई द्वारा जब उत्पादन किया गया तो यहाँ पर 40 इकाइयों का उत्पादन हुआ, अर्थात सीमांत उत्पादन अब गिरना प्रारंभ हो गया है। चौथी इकाई द्वारा जो सीमांत उत्पादन किया गया वह तीस इकाइयों का उत्पादन किया गया। पांचवी इकाई द्वारा बीस इकाइयों का उत्पादन किया गया और छठवीं इकाई पर हमारा सीमांत उत्पादन शून्य हो गया, अर्थात जो छठवीं इकाई श्रम की है वह जब उत्पादन कर रही है तो उसके द्वारा कोई भी उत्पादन नहीं हो रहा है, उसकी सीमांत उत्पादन में कोई भी भूमिका नहीं है। अब जब हम सातवीं इकाई का उत्पादन देखते हैं तो हमारा उत्पादन यहाँ पर ऋणात्मक हो गया है, ऋणात्मक बीस का उत्पादन प्राप्त हो रहा है, अर्थात परिवर्तनशील साधन अब हमें कोई भी उत्पादन नहीं दे रहे हैं और साधनों का बोझ या कहें लागतों का बोझ उत्पादन पर अधिक पड़ रहा है, इस कारण हमारा सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो रहा है। बच्चों, हमें इससे आगे तालिका दिखाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यहाँ पर हम सीमांत प्रवृत्ति की सभी दशाओं को दिखा देते हैं। अब हम देखेंगे कुल उत्पादन। कुल उत्पादन का बच्चों फॉर्मूला क्या है? सिग्मा एम पी यानी सीमांत उत्पादन की समस्त इकाइयों का योग कुल उत्पादन होता है। तो पहली इकाई द्वारा कुल उत्पादन 40 इकाइयों का हुआ, क्योंकि हमारा सीमांत उत्पादन भी 40 इकाइयों का था। दो इकाइयों द्वारा कुल उत्पादन हुआ 90 इकाइयों का। हम पहली और दूसरी दोनों सीमांत इकाइयों को जोड़ देंगे तो हमें दो इकाइयों का कुल उत्पादन प्राप्त हो जाएगा। तीसरी इकाई द्वारा 130 इकाइयों का कुल उत्पादन प्राप्त हुआ। हम तीनों इकाइयों का सीमांत उत्पादन जोड़ेंगे तो हमें 130 का कुल उत्पादन प्राप्त होगा। चौथी इकाई से हम देखते हैं हमें 160 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। हम 130 में चौथी इकाई का सीमांत उत्पादन जोड़ेंगे तो हमें 160 प्राप्त हो जाएगा। पांचवी इकाई में हमें 180 इकाइयों का कुल उत्पादन प्राप्त हुआ। हमने 160 में 20 जोड़े तो हमें 180 का कुल उत्पादन प्राप्त हुआ। छठवीं इकाई में हम देख रहे हैं कि हमारा जो कुल उत्पादन है वह स्थिर रहा। हमें पांचवीं इकाई से भी कुल उत्पादन 180 का प्राप्त हुआ था और छठवीं इकाई से भी हमें 180 का उत्पादन प्राप्त हुआ। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि छठवीं इकाई द्वारा कोई भी सीमांत उत्पादन यहाँ पर नहीं किया गया है, यहाँ पर सीमांत उत्पादन शून्य है। तो जब 180 में हम शून्य जोड़ेंगे तो हमारा कुल उत्पादन स्थिर रहेगा और 180 ही रहेगा। और वहीं हम सातवीं इकाई में देख रहे हैं कि हमारा कुल उत्पादन जो हमें सातों इकाइयों से मिला है वह अब घट गया है, 180 से गिरकर 160 हो गया है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सातवीं इकाई का सीमांत उत्पादन ऋणात्मक 20 था। 180 में जब हम ऋण के 20 जोड़ेंगे तो गणितीय रूप से ये जुड़ नहीं सकते, क्योंकि प्लस और माइनस घटते हैं। तो 180 से माइनस बीस हो जाएगा तो हमें 160 प्राप्त होंगे। यहाँ पर हमारा कुल उत्पादन भी गिरना प्रारंभ हो गया। बच्चों, अब हम देखेंगे औसत उत्पादन। औसत उत्पादन का फॉर्मूला क्या होता है? कुल उत्पादन बटे परिवर्तनशील साधन की इकाइयाँ। तो कुल उत्पादन टोटल प्रोडक्शन अपॉन क्यू, परिवर्तनशील साधन की इकाइयाँ। तो इसके लिए हम कुल उत्पादन में परिवर्तनशील साधन की इकाइयों का भाग देते जाएंगे। तो जब हम 40 में 1 का भाग देंगे तो हमें यहाँ पर 40 प्राप्त होता है। पहली इकाई से हमारा औसत उत्पादन 40 का है। 90 में जब हम 2 का भाग देते हैं तो हमें 45 प्राप्त होता है। तो दूसरी इकाई में हमारा औसत उत्पादन 45 है। 130 में जब हम 3 का भाग देंगे तो हमें तैंतालीस दशमलव तीन प्राप्त होगा। तो तीसरी इकाई से हमारा औसत उत्पादन तैंतालीस दशमलव तीन है। 160 में जब हम 4 का भाग देंगे तो हमें 40 प्राप्त होगा। चौथी इकाई से हमारा औसत उत्पादन 40 है।
पांचवी इकाई में हम देख रहे हैं हमारा औसत उत्पादन 36 है। 180 में जब हम पाँच का भाग देंगे तो हमें 36 प्राप्त होगा। छठवीं इकाई में हमारा औसत उत्पादन 30 हो गया है। 180 में जब हम 6 का भाग देंगे तो हमें औसत उत्पादन 30 का प्राप्त होगा। बच्चों, यहाँ अब हम देखें तो हमारा औसत उत्पादन भी गिरना प्रारंभ हो गया है और 160 में जब हम 7 का भाग देते हैं तो हमें 22.8 प्राप्त होता है। तो इस प्रकार हमें औसत उत्पादन की तालिका प्राप्त हो जाती है। कुल उत्पादन और सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन तीनों को अगर हम देखें तो एक बिंदु के बाद तीनों ही गिरना प्रारंभ हो जाते हैं। उत्पादन की विभिन्न अवस्थाओं का निर्धारण सीमांत उत्पादन के माध्यम से करते हैं। तो जब हमारा सीमांत उत्पादन बढ़ रहा होता है तो यह उत्पादन की प्रथम अवस्था कहलाती है। जब हमारा सीमांत उत्पादन गिरना प्रारंभ हो जाता है शून्य तक, यह उत्पादन की द्वितीय अवस्था कहलाती है। और जब हमारा सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाता है तो यह उत्पादन की तृतीय अवस्था कहलाती है। तो अगर हम देखें कि कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन तो सभी ही गिर रहे हैं, लेकिन हम उत्पादन की अवस्था का निर्धारण किससे करेंगे? सीमांत उत्पादन से करते हैं। बच्चों, इस तालिका में हमने देखा जब हम उत्पादन के एक साधन भूमि को स्थिर रखकर दूसरे साधन श्रम को परिवर्तित करते जा रहे हैं तो हमें उत्पादन में एक बिंदु के बाद उत्पत्ति ह्रास नियम मिलना प्रारंभ हो जाता है, अर्थात उत्पादन में ह्रास होना प्रारंभ हो जाता है। अब हम इसे एक रेखा चित्र के माध्यम से भी समझते हैं। बच्चों, इस रेखा चित्र में मैंने एक एक्स अक्ष लिया हुआ है और एक वाई अक्ष। एक्स अक्ष पर हम परिवर्तनशील साधन श्रम को दिखाएंगे और वाई अक्ष पर हमने कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन को दिखाया हुआ है। परिवर्तनशील साधन की हमने सात इकाइयों का प्रयोग किया है तो एक्स अक्ष पर हम सात इकाइयाँ दिखाएंगे। वाई अक्ष पर हमें कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन दिखाना है तो इसे दिखाने के लिए हमें संख्याओं का विभाजन करना पड़ेगा। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि इस तालिका में हमारी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो सबसे बड़ी संख्या हमारी 180 कुल उत्पादन की है। तो बच्चों, ऐसा तो संभव नहीं है कि आप एक, दो, तीन, चार करके 180 तक कॉपी पर संख्याएं दिखा पाओ। तो इसके लिए आपको संख्याओं को विभाजित कर लेना होता है अपने अनुसार। यहाँ पे मैंने 25-25 का विभाजन लेकर वाई अक्ष पर 200 तक की संख्याएं दिखाई हुई है। बच्चों, आप लोग अपनी संख्याओं के अनुसार अपना विभाजन ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175 और 200 दिखाया हुआ है।
और यहाँ पे हमारा जो ज़ीरो है, इसके नीचे हमने ऋण के 25 दिखाए हुए हैं। गणितीय रूप में बच्चों जो हमारी गिनती होती है वो धनात्मक होती है, ज़ीरो होता है, फिर एक, दो, तीन, चार, ये सारी संख्याएँ कैसी होती हैं? धनात्मक होती हैं। अगर हम ज़ीरो से पहले चलेंगे तो संख्याएँ कैसी होती हैं? ऋणात्मक, माइनस के वन, माइनस के टू, माइनस के थ्री। तो हमारी जो ऋणात्मक संख्याएँ आएंगी वो ज़ीरो से नीचे आएंगी, क्योंकि हमें सिर्फ माइनस के बीस की आवश्यकता है और हमारा विभाजन पच्चीस का चल रहा है, तो हमने यहाँ पर माइनस के पच्चीस लिए हुए हैं। बच्चों, हम अपने रेखा चित्र में सबसे पहले सीमांत उत्पादन देखते हैं। पहली इकाई से हमें 40 इकाइयों का सीमांत उत्पादन प्राप्त होता है। दूसरी इकाई से हमें 50 इकाई का सीमांत उत्पादन प्राप्त होता है। तीसरी इकाई से हमें 40 का सीमांत उत्पादन प्राप्त होता है। चौथी इकाई से हमें 30 का सीमांत उत्पादन प्राप्त होता है। पांचवी इकाई से हमें 20 का सीमांत उत्पादन प्राप्त होता है। छठवीं इकाई में हमारा सीमांत उत्पादन शून्य हो जाएगा, तो ये शून्य के समांतर ही आएगा। इसके बाद सातवीं इकाई से हमारा सीमांत उत्पादन ऋणात्मक 20 हो जाता है, तो यह ऋणात्मक यहाँ पर हो जाएगा और 20। और हम इन सभी बिंदुओं को मिलाएंगे तो हमें एक उल्टे यू आकार का वक्र प्राप्त हो जाता है। और इन बिंदुओं को हम शून्य से मिलाते हैं, क्योंकि उत्पादन प्रारंभ में शून्य ही होता है। जब नया उत्पादन प्रारंभ किया जाता है तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि पहले से भी कुछ उत्पादन हो रहा हो। उत्पादन अपने प्रारंभ में शून्य होगा, इसके बाद ही उत्पादन होना प्रारंभ होगा। तो हम इसे शून्य से इस तरह से मिला देंगे और बच्चों हमें इस तरह का एक वक्र प्राप्त हो जाता है। तो हम देख रहे हैं सीमांत उत्पादन प्रारंभ में बढ़ रहा है, इसके बाद गिर रहा है, लेकिन गिरते हुए भी कैसा है? धनात्मक। और शून्य के बाद सीमांत उत्पादन हमारा ऋणात्मक हो जाता है। बच्चों, अब हम औसत उत्पादन वक्र देखेंगे। प्रथम इकाई से हमें 40 का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है, द्वितीय इकाई से हमें 45 का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है, तृतीय इकाई से हमें तैंतालीस दशमलव तीन का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है, वहीं चतुर्थ इकाई से हमें 40 का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है, पांचवी इकाई से हमें 36 का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है, छठवीं इकाई से हमें 30 का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है और सातवीं इकाई से हमें बाईस दशमलव आठ का औसत उत्पादन प्राप्त हो रहा है। इन सभी बिंदुओं को भी हम मिलाएंगे तो हमें यहाँ पर भी एक उल्टे यू आकार का वक्र प्राप्त होता है। अगर हम देखें तो सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन का आकार कैसा है? उल्टे यू के आकार का। अब हम कुल उत्पादन को देखेंगे। प्रथम इकाई से 40 इकाइयों का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। द्वितीय इकाई से 90 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। तृतीय इकाई से 130 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। चौथी इकाई से 160 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। पांचवी इकाई से 180 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है और छठवीं इकाई से भी 180 का ही कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। वहीं सातवीं इकाई से 160 का कुल उत्पादन प्राप्त हो रहा है। इन सभी बिंदुओं को भी हम मिलाएंगे और इस तरह से हमें कुल उत्पादन का वक्र प्राप्त होगा। कुल उत्पादन में हम देख रहे हैं प्रारंभ में वृद्धि हो रही है, फिर स्थिरता है, इसके बाद कुल उत्पादन गिरना प्रारंभ हो गया। अब हम यहाँ पर उत्पादन की विभिन्न अवस्थाएं भी देखेंगे इस चित्र में। उत्पादन की अवस्थाओं का निर्धारण हम सीमांत उत्पादन के माध्यम से करते हैं। तो जब तक सीमांत उत्पादन में वृद्धि होती है यह उत्पादन की प्रथम अवस्था कहलाती है। सीमांत उत्पादन में जो वृद्धि हुई है वह उत्पादन की द्वितीय इकाई तक ही हुई है, तो यह उत्पादन की प्रथम अवस्था कहलाएगी। इसके बाद सीमांत उत्पादन गिरना प्रारंभ हो जाता है और शून्य तक गिरता है, तो छठवीं इकाई यह उत्पादन की द्वितीय अवस्था कहलाती है। इसके बाद सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाता है छठवीं से सातवीं इकाई तक, यह उत्पादन की तृतीय अवस्था कहलाती है। प्रथम अवस्था में सीमांत उत्पादन, औसत उत्पादन और कुल उत्पादन तीनों में वृद्धि होती है, जबकि हम द्वितीय अवस्था में देखते हैं तो सीमांत उत्पादन हमारा गिरना शुरू हो गया है लेकिन धनात्मक है और औसत उत्पादन भी गिरना प्रारंभ हो जाता है। कुल उत्पादन में वृद्धि हो रही होती है लेकिन यह वृद्धि ऋणात्मक होती है। क्यों? क्योंकि हमारा सीमांत उत्पादन गिरने लगा है। अगर हम तालिका में देखें तो प्रारंभ में 40 से 90 50 इकाइयों की वृद्धि हुई थी। इसके बाद 90 से 130 40 इकाइयों की वृद्धि हुई है, 130 से 160 30 इकाइयों की वृद्धि हुई है, 160 से 180 20 इकाइयों की वृद्धि हुई है और 180 से 180 कोई भी वृद्धि नहीं हुई है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जो उत्पादन की द्वितीय अवस्था है वहाँ पर कुल उत्पादन बढ़ तो रहा है लेकिन गिरती हुई दर से बढ़ रहा है। तृतीय अवस्था में कुल उत्पादन गिरने लगता है, औसत उत्पादन भी गिरने लगता है और सीमांत उत्पादन ऋणात्मक हो जाता है। अब बच्चों यहाँ पर प्रश्न है एक कि उत्पादक उत्पादन की किस अवस्था में रहना चाहता है। तो उत्पादक सदा उत्पादन की द्वितीय अवस्था में रहना चाहता है। प्रथम अवस्था में उत्पादक को लाभ प्राप्त हो रहे होते हैं और वह पूरे लाभ लेना चाहता है। तृतीय अवस्था में उत्पादक को हानि हो रही होती है तो उत्पादक कभी भी तृतीय अवस्था में नहीं जाना चाहता है। तो उत्पादक के लिए जो एक सर्वोत्तम अवस्था है वह द्वितीय अवस्था ही है।
बच्चों, परिवर्तनशील अनुपात के नियम के अंतर्गत उत्पादन की विभिन्न अवस्थाएँ, जो कि अभी हमने तालिका और रेखा चित्र के माध्यम से समझी। प्रथम अवस्था में क्या होता है, उत्पादन के परिवर्तनशील साधन स्थिर साधन के साथ अनुकूलतम संयोग स्थापित कर लेते हैं और उत्पादन में वृद्धि होने लगती है। इस समय सीमांत उत्पादन, औसत उत्पादन और कुल उत्पादन तीनों ही बढ़ते हैं। जबकि द्वितीय अवस्था में हम देख रहे हैं कि सीमांत उत्पादन घटने लगा है, कुल उत्पादन तो बढ़ रहा है लेकिन घटती हुई दर से। यहाँ पर जो परिवर्तनशील साधन है वो स्थिर साधनों के साथ अनुकूल तो हैं लेकिन उत्पादन में वृद्धि नहीं कर पा रहे हैं। वही हम तृतीय अवस्था में देखते हैं, कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन तीनों ही गिर रहे हैं। सीमांत उत्पादन ऋणात्मक होने लगता है। यहाँ पे परिवर्तनशील साधन और स्थिर साधनों का जो अनुपात है वह प्रतिकूल हो जाता है और उत्पादन ऋणात्मक अवस्था में पहुँचने लगता है। इसे हम उत्पादन की ऋणात्मक अवस्था भी कहते हैं। परिवर्तनशील अनुपात के नियम की मान्यताएँ। परिवर्तनशील अनुपात का नियम कुछ मान्यताओं पर आधारित है जिन्हें हम समझ लेते हैं। उत्पादन प्रक्रिया में एक उत्पत्ति का साधन परिवर्तनशील रहता है जबकि अन्य साधन स्थिर रहते हैं। दूसरा, परिवर्तनशील साधन की समस्त इकाइयाँ समरूप होती हैं। हम परिवर्तनशील साधन की जिन इकाइयों का प्रयोग करेंगे वह समान रूप से ही प्रयोग की जानी चाहिए, जैसा कि हमने अपने उदाहरण में समझा था। हमने श्रम को परिवर्तनशील इकाई के रूप में प्रयोग किया तो हमने प्रत्येक बार श्रम की एक ही इकाई में वृद्धि की। तकनीकी के स्तर में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। हम जब उत्पत्ति ह्रास नियम का या परिवर्तनशील अनुपात के नियम का अध्ययन करते हैं तो हमारा तकनीकी का स्तर पहले से ही हम दिया हुआ मान लेते हैं। तकनीकी के स्तर में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। स्थिर साधन अविभाज्य होते हैं। स्थिर साधन हैं, उन्हें हम विभाजित नहीं कर सकते, वे अविभाज्य होते हैं। विभिन्न उत्पत्ति के साधन अपूर्ण स्थानापन्न होते हैं। उत्पादन के जो विभिन्न साधन होते हैं हम उन्हें एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग नहीं कर सकते। स्थानापन्न का मतलब होता है एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करना। स्थिर साधन सीमित एवं दुर्लभ होते हैं। जो भी स्थिर साधन हैं हम उन्हें अल्पकाल में नहीं बढ़ा पाते हैं क्योंकि यह सीमित होते हैं या हमें मुश्किल से प्राप्त होते हैं। जैसे कि हमने अपनी तालिका में देखा था भूमि, भूमि कैसी है? सीमित है, हमें प्रकृति ने दी हुई है, तो हम इसमें कोई परिवर्तन नहीं कर पाते हैं। बच्चों, अब हम समझेंगे परिवर्तनशील अनुपात के नियम का महत्व। हमने जो परिवर्तनशील अनुपात के नियम या उत्पत्ति ह्रास नियम समझा, इसका अर्थशास्त्र में क्या महत्व? सबसे पहले तो यह अर्थशास्त्र का आधारभूत सिद्धांत है। यह अर्थशास्त्र का एक बहुत ही प्रमुख सिद्धांत है। यह सिद्धांत सिर्फ कृषि में ही लागू नहीं होता, बल्कि प्रत्येक उत्पादन में लागू होता है, चाहे उद्योग हो, चाहे खनन हो, चाहे मत्स्य पालन हो, प्रत्येक उत्पादन में यह सिद्धांत लागू होता है और निश्चित तौर पर लागू होता है। माल्थस के जनसंख्या के सिद्धांत का आधार। माल्थस ने जनसंख्या सिद्धांत दिया था, उसमें उन्होंने कहा था कि एक समय में ऐसी स्थिति आती है जब जनसंख्या बहुत तीव्र गति से बढ़ती है और कृषि में उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है तो खाद्यान्न हमारा धीमी गति से बढ़ता है, परिणाम स्वरूप जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न होगी। माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत का आधार भी उत्पत्ति ह्रास नियम है। रिकार्डो के लगान सिद्धांत का आधार। रिकार्डो ने भूमि के लिए लगान का सिद्धांत दिया था। उन्होंने कहा भूमि को जो प्रतिफल मिलता है वह लगान कहलाता है। यह सिद्धांत भी उत्पत्ति ह्रास नियम पर ही निर्भर करता है। रिकार्डो का कहना था कि कृषि में उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होता है तो जो सीमांत भूमि होती है, अंतिम भूमि होती है, उसका उत्पादन बहुत कम हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि सीमांत भूमि से पहले की भूमि जो अतिरेक उत्पन्न करती है वह ही लगान है। सीमांत उत्पादकता सिद्धांत का आधार। सीमांत उत्पादकता सिद्धांत कहता है कि उत्पत्ति के विभिन्न साधन भूमि, श्रम, पूंजी, साहस और संगठन को उनकी सीमांत उत्पादकता के आधार पर ही प्रतिफल दिया जाता है अथवा कहें उनकी आय दी जाती है। तो सीमांत उत्पादकता सिद्धांत का आधार भी उत्पत्ति ह्रास नियम है, क्योंकि जो सीमांत साधन होता है उसका उत्पादन सदैव कम होता है, क्योंकि अंतिम साधन तक उत्पत्ति ह्रास नियम लागू होने लगता है। तो जो उत्पत्ति के साधन है उनको जो आय दी जाएगी वह सीमांत उत्पादकता सिद्धांत के अनुसार दी जाएगी। एक क्षेत्र के लोगों का जीवन स्तर प्रभावित करता है। उत्पत्ति ह्रास नियम हमें बताता है कि किसी क्षेत्र के लोगों का जीवन स्तर कैसा रहेगा। अगर जनसंख्या में तेज़ी से वृद्धि हो रही है और उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो रहा है तो वहाँ के लोगों का जीवन स्तर गिर जाएगा, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है, उत्पादन उस गति से बढ़ नहीं पा रहा है, जिससे लोगों के रोजगार और आय में कमी आएगी। आविष्कार एवं खोज के लिए प्रेरणादायक। प्रत्येक उत्पादक चाहता है कि उसके उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम लागू ना हो, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। उत्पत्ति ह्रास नियम तो लागू होगा। हाँ, ये किया जा सकता है कि आधुनिक तकनीकी के माध्यम से उसकी सीमा बढ़ाई जा सकती है कि उत्पत्ति ह्रास नियम कुछ समय बाद आए। तो इस कारण से नए नए आविष्कार और नए नए खोज को भी प्रेरणा मिलती है। उत्पादक नए नए आविष्कार करना चाहते हैं, नए नए आविष्कारों को प्रेरित भी करते हैं ताकि उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम जल्दी ना आए। तो बच्चों, इस तरह से हम देखते हैं कि जो उत्पत्ति ह्रास नियम है वह सैद्धांतिक दृष्टि से और व्यवहारिक दृष्टि से, दोनों ही दृष्टि से आर्थिक जगत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है। बच्चों, अब हम आज के टॉपिक के महत्वपूर्ण प्रश्न का अध्ययन कर लेते हैं। सबसे पहले उत्पत्ति ह्रास नियम या परिवर्तनशील अनुपात का नियम समझाइए। इसे समझाने के लिए बच्चों आप तालिका बनाएंगे और चित्र बनाएंगे और उत्पादन की विभिन्न अवस्थाओं के माध्यम से समझाएंगे कि उत्पादन में उत्पत्ति ह्रास नियम कब और कैसे लागू होता है। दूसरा प्रश्न है परिवर्तनशील अनुपात के नियम की अवस्थाएं। तीसरा प्रश्न है हमारा परिवर्तनशील अनुपात के नियम का महत्व समझाइए। तो आज का हमारा टॉपिक समाप्त होता है। अगले टॉपिक में हम उत्पत्ति वृद्धि नियम एवं उत्पत्ति समता नियम पढ़ेंगे।